Hello students, this is Surbhi Tiwari and you are watching your favorite educational channel Magnet Brains, जहां पर आपको दिया जाता है 100% फ्री क्वालिटी एजुकेशन। और जब 100% कहा जाए तो इसका मतलब ये नहीं कि दो चैप्टर के बाद किसी भी तरीके का पेड सब्सक्रिप्शन लेना है। Magnet Brains पर आपको CBSE, state board, Hindi medium, English medium, NTSE olympiad जैसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम और बहुत सारे फेमस राइटर्स के बुक का सॉल्यूशन, ये सारी चीज़ें प्रोवाइड करवाई जाती है 100% फ्री, किसी तरीके का पेमेंट आपको नहीं करना है। तो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं class 6 का Science सब्जेक्ट। पहले सब्जेक्ट में हमने बहुत सारे चैप्टर्स ऑलरेडी कंप्लीट कर लिए, ठीक है। तो अब हम क्या पढ़ रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं Chapter नंबर 14 और इस Chapter नंबर 14 के भी बहुत सारे टॉपिक हमने ऑलरेडी पढ़े हैं हमारे प्रीवियस वीडियो में। जो लास्ट मेरा प्रीवियस वीडियो था उसमें हमने देखा था कि क्या होगा अगर रेन अगर बिल्कुल भी नहीं होती तो क्या कंडीशंस होती हैं। इन सारी बातों की इंफॉर्मेशन हमें हमारे प्रीवियस वीडियो से मिलेगी। अब बारी आती है हमारे नेक्स्ट टॉपिक की, जो कि है how can we conserve water. ठीक है, हम कंजर्व का मतलब पहले समझें। ठीक है, तो कंजर्व करना मतलब क्या होता है, किसी भी चीज को बचाना। ठीक है, so how can we conserve water, हम कैसे हमारे पानी को कंजर्व कर सकते हैं, मतलब कि आप उसे कैसे सेव करोगे, ठीक है, सेव करोगे या फिर आप उसे कैसे बचा सकते हो। ठीक है, तो ये आप बचाना लिख देती हूँ मैं हिंदी में। ठीक है, तो आप इसे कैसे बचा सकते हो, कैसे कंजर्व कर सकते हो। ठीक, तो ये हमें आज के इस टॉपिक में पढ़ना है कि how can we conserve the water. तो सबसे पहले एक क्वेश्चन हमारे दिमाग में आता है कि what is the need of to conserve water. ठीक है, what is the need to conserve water, या फिर इन शॉर्ट लिख देती हूं कि वाई Conserve Water, पानी को हमें क्यों कंजर्व करना है, इसकी जरूरत क्या है, इसकी नीड क्या है, सबसे पहले तो ये जानें। ठीक है, तो देखिए क्या हो रहा है, पानी जो है वो हमारे पास है लिमिटेड। क्या है पानी? लिमिटेड है। क्लियर है। अब ये जो लिमिटेड वाटर है, ठीक, ये आपको पता है सबसे पहले कि हमारी जो अर्थ है उसका जो पूरा का पूरा पोर्शन है, ठीक है, उसका अपन देखें तो 90% पोर्शन जो है ये वाटर है। ठीक है, बट इसमें से सिर्फ 2% वाटर जो है वो हमारे पीने योग्य है, हम जिसको पी सकते हैं। ठीक है, उसमें से भी जो 1% पानी है वो आइस के फॉर्म में बना हुआ है ग्लेशियर्स में, तो मतलब सिर्फ 1% पानी जो है, ठीक है, वो ही हमें हमारे रिवर से, ठीक है, या हमारे लेक से या ग्राउंड वाटर से, इन सब से मिलता है।
ठीक है, इतनी कहानी अभी समझ में आई कि हमारी अर्थ में कितना पानी, टू परसेंट पानी जो ऐसा है जो कि हम यूज़ कर सकते हैं, उसमें भी एक परसेंट तो आइस के फॉर्म में ग्लेशियर्स में है, सिर्फ एक परसेंट पानी हमें किससे मिल जाता है, रिवर से, ग्राउंड वाटर से। ठीक है, अब कितना पानी है, सिर्फ वन परसेंट। कहाँ से मिल रहा है ये, ग्राउंड वाटर है ना, रिवर, लेक और पॉन्ड्स, ठीक है, और बहुत सारी जगह। ठीक है, यहाँ सबसे आपको पानी मिल रहा है। अब इन सबको फिल करने का काम कौन करता है? इन सबको फिल करने का काम करता है आपकी रेन। ठीक है, अब ये जो रेन है वो किसकी वजह से होती है? ये होती है एवोपरेशन प्लस ट्रांसपिरेशन। अब ये ट्रांसपिरेशन किसकी वजह से होता है? तो ये होता है आपके प्लांट्स की मदद से। और सबसे ज्यादा प्लांट्स कहाँ पर है? सबसे ज्यादा प्लांट्स हैं फॉरेस्ट में। अब आप ये सोचेंगे कि मैम ये कंजर्व करने का बताते बताते ये सारी कहानी कहाँ बताने लगी है, तो हमारी जो कहानी है वो यहीं से तो शुरू हुई है। अब देखो हमारी जो पॉपुलेशन है, ठीक है, तो एक सेकेंड इसको थोड़ा ढंग से लिख देते हैं हम। हाँ, तो हमारी जो पॉपुलेशन है वो डे बाय डे बढ़ती जा रही है। अब हर एक व्यक्ति को ह्यूमन पॉपुलेशन बढ़ रही है, तो ह्यूमंस को क्या-क्या चाहिए? उन्हें चाहिए हाउस, है ना, और ऑल द थिंग्स लाइक क्या-क्या चाहिए, कार चाहिए, ठीक है, और क्या चाहिए, मेडिसिन्स चाहिए, है ना, मेडिसिन्स के अलावा ट्रांसपोर्ट चाहिए और फूड चाहिए, ठीक है, और फैब्रिक चाहिए, ये सारी चीज़ें चाहिए। समझ में आई बात? अब जितने ज़्यादा लोग होंगे उतना ज़्यादा घर की रिक्वायरमेंट बढ़ेगी, उतना ज़्यादा मेडिसिन्स की, ट्रांसपोर्ट की, फूड की, या जितनी भी तरीके की चीज़ हम आजकल यूज़ करते हैं उन सारी तरीके की चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी इन्हें। ठीक है, अब ये सारी चीज़ें बनाने के लिए, चाहे कार हो, मेडिसिन हो, ट्रांसपोर्टेशन हो, फूड हो, फैब्रिक हो, इन सबको बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा भाई? इन सबको बनाने के लिए हमें इंडस्ट्रीज़ का यूज़ करना पड़ेगा। ठीक है, अब इंडस्ट्रीज़ में क्या होता है, जितना भी ज़्यादा पानी लगता है वो सबसे ज़्यादा इंडस्ट्रीज़ में लगता है। तो पानी का यूज़ कहाँ बढ़ गया? ह्यूमंस तो कर ही रहे हैं, इंडस्ट्री भी कर रही है, और ये जो ह्यूमंस जिनको घर चाहिए है उसके लिए वो क्या कर रहे हैं, उसके लिए ये लोग अपने जितने भी फॉरेस्ट हैं उन्हें कट कर रहे हैं। क्या कट कर रहे हैं? फॉरेस्ट को कट कर रहे हैं। समझ में आई बात? साथ ही साथ ट्रांसपोर्ट, सड़कें बना रहे हैं, रेलवे ट्रैक बना रहे हैं, तो ये ट्रांसपोर्ट के लिए भी क्या कर रहे हैं, फॉरेस्ट को कट कर रहे हैं। इंडस्ट्री सेट करनी है तो फॉरेस्ट को कट कर रहे हैं, ठीक है। और क्या करना है, एग्रीकल्चरल लैंड बनाना है, फूड की रिक्वायरमेंट पूरा करना है, तो भी क्या कर रहे हैं, फॉरेस्ट को कट कर रहे हैं। मतलब सब मिलजुल करके हमारे फॉरेस्ट के पीछे पड़ गए हैं, ठीक है। तो अब जितने फॉरेस्ट थे वो क्या हुआ, जितना हमारा ये जो अगर ये अर्थ है, ठीक है, इस अर्थ में जितना हमारा ग्रीन एरिया था पहले, वो अब कितना हो गया है, वो अब हो गया है सिर्फ लगभग इतना, मान लीजिए इतना, ठीक है। और थोड़ा छोटा कर देती हूँ क्योंकि बहुत कम है, है ना। तो ये आपका फॉरेस्ट एरिया है, ठीक है। अब ज़रा बताइए कि बाकी के सबके रिक्वायरमेंट पूरा करने के लिए पहले आपके जितने फॉरेस्ट थे, ठीक है, इसमें क्या होता, अगर जितने ज़्यादा फॉरेस्ट होता तो क्या होता, उतना ज़्यादा ट्रांसपिरेशन होता। ट्रांसपिरेशन होगा तो आपकी रेन बढ़ेगी, रेन ज़्यादा अच्छे से होगी तो आपका ground water, river, lake, ponds ये सब भरे हुए रहते और हमें पानी मिलता। लेकिन अब क्या हो गया है कि पॉपुलेशन डे बाय डे बढ़ रही है, तो हमें घर चाहिए, हमें ये सारी चीज़ें चाहिए, इन सब चीज़ों के लिए अल्टीमेटली हमें जगह चाहिए और पानी चाहिए। तो ये सब फॉरेस्ट को तो काट ही रहे हैं, साथ ही साथ क्या कर रहे हैं, ये सारी की सारी चीज़ों के लिए हमें चाहिए पानी, तो हम इन सारी चीज़ों में इस पानी का भी यूज़ कंटिन्यूसली करते जा रहे हैं। तो क्या हो रहा है अल्टीमेटली, अल्टीमेटली हमारा जो water है, ठीक है, वो भी रिड्यूस हो रहा है, हमारा जो फॉरेस्ट है जो कि पानी को आपको इंक्रीज करके देते हैं वो भी रिड्यूस हो रहे हैं। तो ओवरऑल देखा जाए तो पूरी कहानी से हमें समझ में आ रहा है कि रेन नहीं हो पाएगी ढंग से, तो ना तो ग्राउंड water में पानी बचा हुआ है, ना रिवर में है, ना लेक में है, ना ही पॉन्ड्स में है। और ये जो सारी कहानी अभी मैंने आपको बताई ये सिर्फ हमारी कंट्री की नहीं है, ये हमारे सारी कंट्री, हमारे पूरे वर्ल्ड की यही कहानी है। और पानी सिर्फ कितना है हमारे पास, वन परसेंट। अब इतने से पानी का जब इतना सारा यूज है तो आप जरा खुद सोचिए कि पानी को फिर क्यों नहीं कंजर्व करने की जरूरत पड़ेगी, क्यों उसे हमें नहीं बचाना होगा, ठीक है। तो इसीलिए भाई ये जो टॉपिक है ना, how can we conserve water, ये बनाया गया कि क्यों पानी को कंजर्व किया जाए, ठीक है। So only a small fraction of water available on the earth is fit for us of plants, animals and humans. तो जैसा मैंने आपको बताया कि भाई थोड़ा सा ही पानी है जिसको भाई हमें ह्यूमंस को भी यूज करना है, हमारे प्लांट्स को भी यूज करना है और एनिमल्स को भी यूज करना है। तो most of the water is in the ocean and it can not be used directly. जो पानी सबसे ज़्यादा है वो कहाँ है, वो है ओशियंस में, ठीक है। और इस पानी को लेकिन हम डायरेक्टली यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि वो सॉल्टी water है।
So when the level of ground water decreases drastically, this can not be used anymore. ठीक है, अगर ग्राउंड वाटर जो है, ये जो आपका ग्राउंड वाटर का पानी है, ये अगर रिड्यूस हो जाता है पूरी तरीके से, तो इसको फिल करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि इन सब के पीछे इतनी सारी लंबी चौड़ी कहानी छुपी हुई है। इसके लिए आपको फॉरेस्ट होना चाहिए। अब फॉरेस्ट तो हो नहीं सकते क्योंकि हमने उनको काट दिया, हमने घर बना लिए, और उसको अगर फिर से लगाओगे तो कितना ज़्यादा आपको टाइम लगेगा। तो ये ग्राउंड वाटर का जो पानी है, जो आपको ग्राउंड वाटर से मिल रहा है, रिवर से मिल रहा है, कहीं से भी जो पानी आ रहा है, इसलिए उसको कंजर्व करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। The total amount of water on earth remains the same, but the water available for us is very limited and is decreasing with over uses. ठीक है, अब ये जो पानी हमारी धरती पर है, ठीक है, वो अवेलेबल है, क्लियर है, लेकिन अब क्या हो रहा है कि हम उसको वेस्ट ज़्यादा करते हैं। जैसे कि अगर हम घर से ही, घर की ही बात करें तो आपको हम बोलते हैं कि चलो नहा लो। नहाने के लिए आप क्या करते हो, शावर ऑन कर लेते हो, और वो पानी जो कि आपके दो एक आधे बकेट में आपका काम चल जाएगा, आप क्या करोगे, उसको दो तीन बकेट शावर के पानी से ही गिरा दोगे। ठीक है, अब आपका घर है, आपके पड़ोसियों का है, वो भी ऐसे ही करते होंगे, उनके पड़ोसी भी ऐसे ही करते होंगे, पूरी कॉलोनी ऐसा करती होगी, पूरी कॉलोनी के साथ शहर करता होगा, शहर के साथ पूरा का पूरा स्टेट करता होगा, स्टेट के साथ कंट्री, और कंट्री के साथ भाई वर्ल्ड वाइड ज़रा सोचिए कितना पानी सिर्फ नहाने में ही वेस्ट हो जाता है। फिर आ रही बात, बात आती है कुकिंग की, तो सबके घर में खाना बनना है, अगेन आपके घर में बनेगा, पड़ोसी के घर में बनेगा, कॉलोनी में बनेगा, शहर में बनेगा, स्टेट, कंट्री और वर्ल्ड, अगेन कुकिंग में लग गया। इसी के साथ साथ आप ज़रा सोचिए कि वॉश करने में, यूटेंसिल्स वॉश कर रहे हो, चाहे कपड़े वॉश कर रहे हो, सब चीज़ में पानी लग रहा है। अब ये तो घर की कहानी थी, मैंने आपको बता दिया है कि वाटर का यूज़ कितना है। अब हम पानी को कंजर्व कैसे करें, तो जो पानी हमारा वेस्ट हो जा रहा है हमें उसको बचाना है। ठीक है, अब आप सोचेंगे कि मैं ही क्यों करूं, तो आप करोगे, आपका, आपने पानी बचा लिया, आपने आधी बकेट पानी से नहाया और बाकी जो आप डेली दो बकेट पानी वेस्ट कर रहे थे आपने वो वेस्ट करने से बचा लिया। अब आप सोचिए आपका पड़ोसी भी दो बकेट बचाएगा, उसका पड़ोसी भी दो बकेट बचाएगा, ऐसे करते करते पूरा कॉलोनी, पूरी कॉलोनी के साथ फिर वही कहानी बताऊंगी, पूरा शहर, शहर के साथ स्टेट, स्टेट के साथ कंट्री, तो कितना पानी आप सेव कर लोगे। वही सेम कंडीशन कुकिंग में, अगर पानी आप जब सब्जियां धोते हो या बहुत सारी जगह पर जब आप पानी का यूज़ करते हो तो उनको अगर आप स्टोर करते जाओ तो कितना पानी आप स्टोर कर लोगे। उसी हिसाब से ज़रा आप सोचिए कि अगर आप जो वॉश करते हो कपड़े, अगर वो एक्सेस पानी आप ना फेंको तो कितना पानी सेव कर लोगे। कार को वॉश करने पे, फ्लोर को वॉश करने पे आप जो पानी वेस्ट करते हो तो कितना पानी आप बचा लोगे। आई बात समझ में? तो इसीलिए कहा जाता है कि हमसे ही हर चीज़ स्टार्ट होती है, तो हमें इसलिए हर चीज़ का लिमिटेड यूज़ करते हुए, वेस्ट को रोकते हुए यूज़ करना है। अब आपको देख, आप देखते ही जा रहे हो कि पहले पानी जो है वो सेल नहीं होता था, आपको जगह जगह पर मटकों में पानी मिल जाता, लेकिन अब तो आपको पानी सेल करते हुए मिल जाएगा और उनकी कीमतें भी बढ़ते हुए मिल रही है। क्यों? क्योंकि पानी लिमिटेड हो चुका है।
So the demand for water is increasing day by day. अब हर दिन क्या हो रहा है, पानी की डिमांड बढ़ती जा रही है क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ रही है, ठीक है। अब जितने लोग पहले थे उसके कंपैरिजन में अगर ज़्यादा हो जाएंगे तो ज़्यादा पानी लगेगा, हॉस्पिटल्स में लगेगा, इंडस्ट्रीज़ में लगेगा, तो पानी की जो रिक्वायरमेंट है वो हर दिन बढ़ रही है। The number of people using water is increasing with the rising population, है ना, पॉपुलेशन बढ़ रही है तो फिर पानी बढ़ रहा है। तो इसीलिए हमें क्या करना है, सबसे पहले तो पॉपुलेशन कंट्रोल, है ना, क्योंकि पॉपुलेशन अगर कंट्रोल होती है तो ऑटोमेटिकली यूज़ जो है वो कम हो जाएगा, क्योंकि लोगों का इतना सारा रिक्वायरमेंट जो है, ठीक है, जो हमने यहाँ पर मेंशन किया है कि उनको घर चाहिए, सब सारी चीज़ें चाहिए, जो इतनी सारे रिक्वायरमेंट है वो ऑलरेडी थोड़ी कम हो जाएंगी, मतलब लिमिटेड हो जाएंगे। ऐसा नहीं है कि आप उसको कम कर दो, मतलब कि अगर आप इसको बढ़ाओगे नहीं, मतलब पॉपुलेशन अगर थोड़ी कम रहेगी तो फिर क्या होगी, इन सब चीज़ों की जो डिमांड है जिससे अल्टीमेटली हमारे रिवर्स और ये सारी चीज़ें इफेक्ट हो रही है वो कम होगी, तो इन सब का पानी भी आप क्या कर सकते हो, बचा पाओगे, ठीक है। So hence it is very important that water is used carefully, ठीक है। सो अब इसलिए क्या ज़रूरी है कि हम पानी को केयरफुली यूज़ करें। These factors are leading to the shortage of water in many parts of the world, ठीक है। जितने भी हमने यहाँ पे अभी आपको चीज़ें बताई थी, जितने भी फैक्टर्स अभी मैंने आपको इस डायग्राम के थ्रू समझाए थे, इन सारे फैक्टर्स से जो पानी है वो पूरे ऑल ओवर the world he effect हो रहा है, ठीक है। सो इसलिए पानी को हमें सेव करना है, क्योंकि अब ये आपने देखा होगा, ये देखो ये एक रियल इमेज है जिसमें कि एक कुआं है और लोग पानी के लिए कितने सारे, ये तो कुछ ही लोग हैं, ये शायद किसी एक छोटे से एरिया के इतने चार पाँच छः सात घरों की एक इमेजेस होगी या फिर दस पंद्रह घर की इमेजेस होगी कि देखिए पानी के लिए कैसी मारामारी हो रही है, ठीक। तो ये जो इमेज है, इस तरीके की इमेज ना बने तो हमें क्या करना है, we should take care not to waste water, ठीक है। हमें क्या करना है, पानी को वेस्ट होने से बचाना है। तो अब आप बोलोगे तो क्या हम खाना नहीं खाएं, तो क्या हम नहाए नहीं, या फिर हमारी चीज़ें नहीं करें? सब चीज़ करिए बट लिमिटेड पानी के साथ, ठीक है। और दूसरी चीज़, पानी को सेव करने के लिए, सेव करने के लिए आप जो भी बोल सकते हो, या हम सिंपल सा बोल लेते हैं, पानी को कंजर्व करने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कम से कम वेस्ट वाटर बनाएं, ठीक है। ठीक है, क्या करना है आपको, वेस्ट वाटर को कम करना। वेस्ट वाटर क्या होता है, एक ऐसा वाटर जिसमें केमिकल मिले हुए होते हैं, ठीक है, जिसमें कि ह्यूमन फीसेस मिले हुए होते हैं या एनिमल फीसेस मिले होते हैं, ठीक है, या फिर आपका बहुत सारे तरीके के केमिकल डिटर्जेंट मिला हुआ रहता है, तो ये सब आपका वेस्ट वाटर होता है। ये दोनों कैसे बन जाते हैं ज़रा आप इसको ध्यान से अगर आप देखो तो, केमिकल कैसे मिला लेते हो आप, तो आप क्या करते हो, आपने नहाया तो डिटर्जेंट का पानी, सोप का जो पानी है वो मिला और वो सीधे किस में जाता है, ड्रेन में जाता है, ठीक है। अब वो पानी ड्रेन में जा करके कहाँ मिलता है, सीधे सीवेज प्लांट में। क्यों मिलता है? क्योंकि वो जो पानी है वो आपका पीने लायक नहीं होता, उसको आपको ट्रीटमेंट देना होता है, ठीक है। अब ट्रीटमेंट के बाद तो हम पानी अच्छा बना सकते हैं? जी नहीं, वो जो ट्रीटमेंट के बाद भी पानी बनता है तो वो भी कैसा बनता है, वो हमारे पीने लायक नहीं होता, वो सिर्फ ऐसा होता है कि किसी को नुकसान ना पहुंचाए, ठीक है। तो जितना भी पानी आप टॉयलेट्स में या फिर किचन्स में आपके ड्रेन सिस्टम से बाहर निकाल देते हो, ये पानी को आप सेव नहीं कर सकते। साथ ही साथ क्या होता है कि चलिए घर में तो हमने वेस्ट वाटर देख लिया, अब अगर खेत है, ठीक है, अब हमारी पॉपुलेशन बढ़ी तो हमें किसकी ज़रूरत पड़ी, हमारे फील्ड्स की, ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा क्रॉप्स लगा सकें। तो क्रॉप कितने बड़े लेवल पर लगती है ये तो आपको मैं बता ही चुकी हूँ। तो ये जो क्रॉप्स हैं उसमें क्या लगाया जाते हैं, उनमें फर्टिलाइज़र्स डाले जाते हैं, ठीक है। तो ये फर्टिलाइज़र क्या करेंगे, इतने बड़े बड़े एरियाज़ पे जब आप छिड़काव उनका करोगे, उनको इतना सारे जगह पर डालोगे, तो जब बारिश का पानी आता है तो वो पानी उसके साथ में मिल जाता है। तो पानी के साथ क्या मिल गए, वो सारे फर्टिलाइज़र्स। तो क्या आप उसका यूज़ कर पाओगे? नहीं। तो वो पानी भी कैसा हो जाता है, वेस्ट हो जाता है, वो भी सीवेज में जाता है, ठीक है। फिर इंडस्ट्री से जितनी भी गंदगी निकलती जाती है उनको हमें वाटर्स, रिवर या पॉन्ड्स में नहीं डालना चाहिए, ऐसे ही नहीं छोड़ देना चाहिए, क्योंकि रिवर और पॉन्ड्स में डालेंगे तो पानी ख़राब होगा ही होगा। साथ ही साथ अगर आसपास वो सारी चीज़ों को छोड़ दिया आपने, जितना भी केमिकल बना है या जितने भी चीज़ें आपने इंडस्ट्रीज़ में तैयार की है, तो अगेन अगर बारिश का पानी आता है उन केमिकल्स के साथ में मिल जाएगा तो वो पानी भी कैसा हो गया आपका, वेस्ट हो गया। तो इसको हमें बचाना है। हॉस्पिटल्स की अगर सारी गंदगी को अपन डाल दें, ऐसे ही खुले में छोड़ दें, तो अगेन पानी को वो ख़राब करेगा। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये हमें ध्यान में रखनी है कि जितना ज़्यादा हो सके हम वेस्ट वाटर ही ना बनने दें, तब जा कर के हम क्या कर सकते हैं, हमारे पानी को कंजर्व कर सकते हैं। घर के एग्जाम्पल्स जैसे कि हम जो कर सकते हैं वो क्या-क्या कर सकते हैं, कम कम पानी को हम यूज़ करें, कम पानी में सारे केमिकल्स और ये मिलाएं, मतलब कि जो आपका ड्रेन सिस्टम में जा रहा है, टॉयलेट्स में कम पानी आप डालें, मतलब कि कम यूज़ करें पानी को, लिमिटेड यूज़ करें, जितनी रिक्वायरमेंट है उतना ही करें, ठीक है। जो आप जितना पानी बहाते हो ना आपके घर से, जो ड्रेन में जाता है वो सब वेस्ट है। आप किचन में क्या करते हो, किचन में जितना पानी आप वेस्ट करोगे वो भी ड्रेन में जाएगा। साथ ही साथ उस वेस्ट वाटर को भी आपको क्या करना चाहिए, कम गंदा करना चाहिए। जैसे कि किचन में जो ऑयल बचा या सब्जियों का वेस्ट बचा, आपने उसको किस में डाल दिया? ड्रेनेज सिस्टम में। तो वो क्या करता है, आगे जा कर के जो पानी बहना होता है उसको ब्लॉक करने का काम करता है, तो वहाँ पे भी गंदगी बढ़ जाती है और ज़्यादा पानी ख़राब हो जाता है, तो उसका हम और अच्छे से ट्रीटमेंट कर ही नहीं पाते हैं, उसको अच्छे से साफ़ ही नहीं कर पाते हैं। ठीक है, तो इन सारे पॉइंट्स को हमें ध्यान में रखना चाहिए कि कैसे हम इस पानी को सुरक्षित कर सकते हैं, कितना कोशिश कर सकते हैं कि हम उसे गंदा ना करें। ठीक है, इस तरह से पहले तो पानी को कम यूज़ करके हम उसे बचा सकते हैं और दूसरा उसे कम गंदा करके भी हम उसे कंजर्व कर सकते हैं, और ये हमें करना ही होगा, अदरवाइज़ हमारी आगे आने वाली जनरेशन या हमारे लिए ही कुछ सालों बाद ये जो पानी है वो बचेगा ही नहीं, और फिर जैसी कंडीशन सूखे में आती है वो कंडीशन हमारी नॉर्मल लाइफ की कंडीशन हो जाएगी। तो इसलिए सेव वाटर सेव लाइफ। तो इस आज के टॉपिक से हमें ये बात क्लियर होती है। आई होप आपको समझ में आया होगा कि what is the need to conserve water, की पानी को बचाने की ज़रूरत क्या है। ओके, सो भाई इस चैप्टर के बहुत सारे टॉपिक जैसा मैंने आपको बताया कंप्लीट हम कर चुके हैं प्रीवियस वीडियोज़ में। आज का ये वीडियो आपने देख ही लिया है और अब नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि अब हम क्या कर सकते हैं पानी को सेव करने के लिए। ठीक है, तो वाटर हार्वेस्टिंग क्या होती है इस बात को समझेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए Magnet Brains पर सारे वीडियोस देखते रहिएगा। आपको देखने के लिए क्या करना है, गूगल पर टाइप करना है Magnet Brains, उससे आप सीधे ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे। जैसे ही वहां पहुंचेंगे तो आपको इस तरह से एक स्क्रीन दिखेगी जिसमें आपको सेलेक्ट करना है अपना course, that is CBSE English medium, and then उसके बाद अपनी क्लास। तो आप कौन सी क्लास से हैं, सिक्स क्लास से हैं, तो सिक्स पर क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपको इस तरह से सारे टॉपिक्स दिख जाएंगे, सारे आपके सब्जेक्ट्स दिख जाएंगे, जैसे साइंस, मैथ्स, इंग्लिश, हिंदी, सब कुछ। आपको जो भी पढ़ना है उस पर वॉच नाउ करो। वॉच नाउ करते साथ ही इस तरह से एक स्क्रीन ओपन हो जाती है जिसमें आप क्या देखते हो कि इसमें चैप्टर वाइज सारे वीडियोस दिए हुए हैं। चैप्टर वन से लेकर के सारे चैप्टर्स लाइन बाय लाइन दिए हुए हैं, इन चैप्टर के अलग-अलग टॉपिक्स दिए हुए हैं। तो जो भी पढ़ना चाहते हो उस पर क्लिक कर दो। क्लिक करते साथ ही वीडियो ओपन हो जाएगा। इस वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक पूरा ज़रूर देखिएगा, तभी आपको टॉपिक समझ में आएगा। जब आप वीडियो देखें, आपको पसंद आए तो लाइक और कमेंट करना नहीं भूलना है और इसे शेयर करना है अपने सेम क्लास के स्टूडेंट्स के साथ। साथ ही साथ Magnet Brains चैनल को शेयर करिए उन सारे स्टूडेंट्स के साथ जो कि किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्थ तक में पढ़ते हैं, क्योंकि हम दे रहे हैं hundred percent free classes from kindergarten to class twelfth. तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए ताकि सब बेनिफिट ले सकें इसका। प्लस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि जब आप चैनल सब्सक्राइब करते हैं तो सारा रीसेंट अपडेट आप तक तुरंत पहुंच जाता है। तो हम मिलेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay happy, stay healthy, thank you so much.